नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। यूपी की सियासत में आगामी नगर निकाय चुनाव के साथ साथ आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी इस वक्त माहौल गरमाया हुआ है। यूपी में एक अलग ही वर्चस्व है यादव कुनबे का और देश के केंद्र में भी यादव कुनबा चर्चा का विषय बना रहता है। यादव कुनबे ने न सिर्फ राजनीति के तौर पर बल्कि पारिवारिक तौर पर भी काफी ज्यादा सुर्खियां बटोरी हैं। तकरीबन 25 से अधिक ऐसे सदस्य हैं यादव कुनबे के जो राजनीति में एक्टिव हैं। आ, हमने अपनी बीती पिछली रिपोर्ट्स में तमाम जानकारियां दी हैं यादव कुनबे के तमाम सदस्यों को लेकर, तो वहीं इसी लिस्ट में नाम शामिल है प्रसपा प्रमुख जसवंत नगर सीट से विधायक शिवपाल यादव के बेटे आदित्य यादव, जो प्रसपा से इस वक्त प्रदेश अध्यक्ष के पद पर है। आदित्य यादव के फ्यूचर को लेकर काफी ज्यादा चिंता में है shivpal singh yadav और बीते कुछ महीनों पहले हमने देखा जब सपा प्रमुख अखिलेश यादव से उनकी नाराजगी देखने को मिली, विधायक दल की बैठक बुलाई गई लेकिन उस बैठक में उन्हें शामिल तक नहीं किया गया। वहीं यूपी के विधानसभा चुनाव के दौरान उन्हें साइडलाइन करने की कोशिश की गई। उन्होंने ये बात भी रखी कि जसवंत नगर सीट से उनके बेटे को आगे किया जाए, लेकिन उनके बेटे को आगे रखना जरूरी नहीं समझा अखिलेश यादव ने, बल्कि शिवपाल को ही आगे किया और शिवपाल ने वहां से जीत भी दिला दी। शिवपाल यादव एक ऐसी मजबूत कड़ी माने जाते हैं जो पार्टी को जीत दिलाकर ही मानते हैं और इसी वजह से कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक धर्म संकट वह पैदा करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में यहाँ पर अब आ, सवाल खड़े होते हैं कि चाचा shivpal singh yadav को लेकर यही दावा किया जा रहा है कि मैनपुरी में जिस तरीके से dimple yadav ने ऐतिहासिक जीत हासिल की है, स्टार प्रचारक शिवपाल यादव को मनाया गया, उनके बेटे को भी बना दिया गया, लेकिन यहाँ पर सवाल ये खड़े होते हैं कि dimple yadav जो वाकई में नेताजी के चले जाने के बाद shivpal singh yadav को मनाने में कामयाब हुई, फोन पर उनसे बातचीत की, उनके घर भी पहुंची मिलने के लिए और ठीक दूसरे दिन अखिलेश यादव के साथ भी उनके आवास पहुंच गई और उस वक्त से रणनीतियां बनना शुरू हो गई। नतीजा ये रहा कि मैनपुरी में बहुत ही शानदार जीत हासिल हुई। दो लाख अट्ठासी हजार चार सौ इकसठ मतों के अंतर से बीजेपी के उम्मीदवार रघुराज सिंह शाक्य को डिंपल ने हरा दिया। अब ये कहा जा रहा है कि नाम के तौर पर महासचिव पद शिवपाल यादव को मिल सकता है, लेकिन सवाल यहाँ खड़े होते हैं आखिरकार आदित्य यादव का क्या, जिनके फ्यूचर को लेकर शिवपाल यादव परेशान है। दावे ये किए गए कि बीजेपी से वह गठबंधन करेंगे तो बीजेपी में कोई बड़ी जिम्मेदारी उनके बेटे को मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर सवाल यही रहेगा कि आदित्य यादव को क्या वाकई में यहाँ पर कोई बड़ी जिम्मेदारी, कोई बड़ा पद मिल सकता है? क्योंकि जानकारी यहाँ पर देना चाहेंगे अहम, मध्य प्रदेश में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उन विधानसभा चुनाव में धर्मेंद्र यादव को आगे कर दिया गया है। अक्षय प्रताप सिंह यादव को लेकर यही कहा जा रहा है कि फिरोजाबाद से उन्हें उतारा जा सकता है, लेकिन आदित्य यादव का क्या सवाल यहां पर रहेगा हमारे सहयोगी कपिल से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। कपिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
जैसा कि कपिल आप भी जानते हैं कि आदित्य यादव को लेकर यहाँ पर तमाम रणनीतियां बनना शुरू हो गई हैं, तो क्या अब आपको लगता है dimple yadav साफ तौर पर कह चुकी है कि जसवंत नगर में शिवपाल यादव को एक और अहम जिम्मेदारी मिलेगी, महासचिव का पद भी उन्हें मिल सकता है। अब आपको क्या लगता है आदित्य के लिए, आखिरकार आदित्य को क्या जसवंत नगर सीट से आने वाले समय में आगे कर दिया जाएगा या फिर इसके अलावा यहाँ पर कोई दूसरा पद उन्हें मिल सकता है?
देखिए, जहां तक पद की बात है तो समाजवादी पार्टी चूंकि आने वाले सालों में राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचने के लिए तमाम कोशिशें करती हुई नजर आ रही है और जैसा कि आपने भी बताया कि निकाय चुनाव है, फिर लोकसभा चुनाव है, दो बड़े चुनाव हैं, फिर मध्य प्रदेश में भी इस साल चुनाव आने वाला है। तो अगर जिम्मेदारियों की बात करी जाए तो जिम्मेदारी कोई भी सौंपी जा सकती है और उसी को लेकर अगर शिवपाल यादव को की, के भी हम, हम बात कर रहे थे तो ये जो तमाम जिम्मेदारियां हैं इसकी ज़रूरत ऐलान करने की नहीं है। हो सकता है कि तमाम जिम्मेदारियां पहले ही बता दिया गया हो, अंदरूनी तौर पर बता दिया गया हो कि आपकी ये जिम्मेदारी है, आपकी ये जिम्मेदारी है, क्योंकि कई बार ये होता है कि चुनाव से पहले अगर, अगर आप इस तरीके का बड़ा अनाउंसमेंट करते हैं तो उसका इंपैक्ट अलग पड़ता है। क्योंकि
कपिल, यहाँ पर ये बात भी सामने आई कि लोकसभा सीटों की जिम्मेदारी चाचा शिवपाल के कंधों पर है, फीडबैक वही लेंगे इन सारी सीटों का। आदित्य यादव के लिए यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि नगर निकाय चुनाव में मेयर पद के लिए या तो उन्हें आगे किया जा सकता है या फिर सांसद के तौर पर आगे चल के वह देखे जा सकते हैं, या फिर यहाँ पर जसवंत नगर सीट तो है ही आने वाले समय में। तो आपको आदित्य यादव को लेकर क्या लगता है, क्या वाकई में dimple yadav और शिवपाल के लिए मना सकते हैं अखिलेश को, तो क्या आदित्य यादव के लिए डिंपल ही आगे आएंगी? आपको क्या लगता है डिंपल की यहाँ पर अहम भूमिका और आदित्य पर चर्चा?
देखिए, dimple yadav की अगर बात करी जाए तो जिस तरीके से उन्होंने मैनपुरी का उपचुनाव जीता था उसके बाद से चीजें काफी बदल चुकी हैं। हालांकि dimple yadav की भी अगर बात करी जाए जिम्मेदारी की तो उन्हें भी ऐसी कोई खास जिम्मेदारी अभी नहीं मिली है जिसको लेकर कयास लगाए जा रहे थे कि उन्हें भी दी जा सकती है। हालांकि उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं। अगर आदित्य की बात करी जाए तो अखिलेश यादव से बात करके मुझे जरूर लगता है कि उनको एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है चुनाव से पहले। और कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी जिस तरीके से बीते दिनों अगर बात करी जाए तो टूटती हुई नजर आई, लेकिन उसके बाद जब जुड़ी है तो इस तरीके से जुड़ गई है कि अखिलेश यादव दम भरते हुए नजर आ रहे हैं और वो क्लियर ये ऐलान कर चुके हैं कि निकाय चुनाव में भी एक बड़ी जीत हासिल होगी और लोकसभा में तो आ, कहा जा रहा है कि यूपी से कहीं ना कहीं भाजपा का जो पत्ता है वो साफ हो, सक, हो सकता है। तो आदित्य यादव जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में हम देख रहे हैं कि उनके पास कोई जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन dimple yadav जो है वो मुझे पूरा विश्वास है कि एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपेंगी। और जहां तक चुनाव की बात है तो समाजवादी पार्टी के ऐसे तमाम गढ़ है, कन्नौज है जिसमें फिरोजाबाद है, मैनपुरी है, इटावा है, ये तमाम ऐसे गढ़ है जहां पे कहीं से भी अगर चुनाव में खड़े हो जाते हैं आदित्य यादव तो बड़ी आसानी से जीत जाएंगे। तो मुझे लगता है कि चुनाव किस सीट से लड़ेंगे ये बड़ा मुद्दा नहीं होना चाहिए और क्या उन्हें पद मिलेगा। अखिलेश यादव की अगर बात करी जाए, पार्टी की बात करी जाए तो ये भी बड़ा मुद्दा नहीं होगा, लेकिन ये जरूर होगा कि किस तरीके से उसे, उन्हें जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी तो वो उनको निभा पाएंगे या नहीं। मुझे लगता है कि वो बखूबी निभा पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया कपिल। कपिल ने वाकई में यहाँ पर तमाम सीटों के नाम लेकर और भी बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं, लेकिन कन्नौज एक ऐसी सीट है जहां से अखिलेश यादव खुद उतरने वाले हैं मैदान में। अब देखना यही दिलचस्प होगा। फिरोजाबाद सीट को लेकर अब शिवपाल यादव का एक बड़ा दाव देखने को मिल सकता है और दूसरी ही तरफ यहाँ पर देखा जाए तो आदित्य यादव के लिए क्या कुछ खास प्लानिंग हो सकती है, मेयर पद, सांसद या फिर यहाँ पर पार्टी में रहकर ही उन्हें कोई बड़ा पद दिया जा सकता है, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Next9NEWS।